दशहरा और बहुत ही अद्भुत शुभ संयोग। इस दिन आपको तो पता ही है, राम जी रावण पर विजय प्राप्त किए थे, यानी बुराई पर अच्छाई की जीत। और साथ ही इस दिन, वैसे तो आपको पता है ना, नवरात्र में, दशहरे में इस समय जो नौ दिन होते हैं देवी के, लोग तंत्र साधना करते हैं, टोने टोटके करते हैं। बहुत बार ये भी होता है पूजा समाप्त हुआ नहीं कि जीवन में परेशानी आ गई, हो सकता है किसी ने कुछ कर दिया हो और जीवन में धन आना बंद हो गया, ये भी किसी के किया किराया हो सकता है। तो ऐसे में लोग तो सिद्ध कर लेते हैं अपना मंत्र और आपकी परेशानी बढ़ जाती है। तब इन सभी चीज़ों से बचने के लिए जीवन में धन भी आता रहे और किसी के ऊपर बुरा साया भी ना रहे, पूरे घर परिवार में खुशहाली बनी रहे, इसके लिए काला तिल काम करेगा। करेंगे क्या? रात में जब रावण दहन हो जाता है, इसके बाद ये काम आप सोने के पहले कीजिए। रावण दहन कभी भी हो सकता है, दोपहर से ही टाइम इसका शुरुआत हो, हो रहा है। तो आपको सोने के पहले क्या करना है, एक हाथ में दायां या बायां कोई भी हाथ में एक मुट्ठी आप काला तिल ले लें और परिवार में आपके जितने भी सदस्य हैं इस तिल को सबके सर से पाँव तक सात बार उतार लें। अपने भी सर से आप उतार लें। अब आप अपने घर के उत्तर दिशा में फेंक दें। आप चाहें तो छत पर जाके फेंक सकते हैं या बाहर निकल के जगह है तो उधर भी फेंक सकते हैं, कोई दिक्कत नहीं है। धन हानि भी बंद होगी और किसी ने कोई तंत्र क्रिया किया होगा तो वो भी समाप्त हो जाएगी। वैसे तो इस दिन और भी उपाय किए जाते हैं, खासकर समी के पत्र के। दोस्तों, समी का वृक्ष अगर आप अपने मुख्य दरवाजे पर लगाते हैं तो यकीन मानिए नज़र दोष तो क्या शनि राहु केतु भी आपके बस में रहेगा और शनि राहु केतु भी बुरा प्रभाव भूल कर भी नहीं दिखा पाएंगे आपके जीवन में। तो एक बार विजयादशमी के दिन लगाकर देखें, क्योंकि इसके पीछे भी एक बहुत खूबसूरत सी कहानी आती है। उसका हालांकि हमने वर्णन कर चुका है, लेकिन फिर भी फ़िलहाल हम आपसे विदा लेते हैं। आप उपाय ज़रूर करें। हर हर महादेव। फिर मिलेंगे।